अमेरिका और विंडीज से चिन सकती है T20 विशुकप 2024 की मेजबाने इस नए वेन्यू का नाम आ रहा है सामने हेलो नमस्कार मेरा नाम है सुनीता और आप देख रहे हैं NTV Sports T20 विशुकप 2024 विंडीज और अमेरिका की मेजबानी में खेला जाना है लेकिन इस से पहले बड़ी अपडेट ये आ रही है कि US और विंडीज से ये मेजबानी चिन सकती है और इंगलंड को नए वेन्यू के तौर पर देखा जा रहा है कारण ये है कि अमेरिका और विंडीज में विशुकप को लेकर जिस तरह से तयारियां होनी चाहिए उस तरह की तयारियां नहीं है यानि कि ICC जो है US और विंडीज की तयारियों को लेकर संतुष्ट नहीं है असंतुष्ठ है ऐसे में वैन्यो को चेंज किया जा सकता है और इंगलिन को इसकी मेजबानी दिये जाने के बारे में विचार किया जारा है हाला कि ये मीडिया रिपोर्ट्स में ही ये खबरें आ रही है और रिपोर्ट्स के तौर पर ही ऐसा कहा जा रहा है इसकी पुष्टी फिलहाल ICC ने नहीं की है अब देखना होगा कि 2024 विशकप जो है वो किसकी मेजबानी में खेला जाता है अगर बात करें तो इस विशकप की तो ये अब से 12 महीने बाद यानि की अगले साल जून में खेला जाना है उससे पहले वैन्यू किस तरह से चेंज होता है और किसको मेजबानी मिलती है ये भी देखना दिल्चस्प रहेगा लेकिन अगर इंगलंड की बात करें तो 2030 का विशकप भी इंगलंड होस्ट करने जा रहा है ऐसे में देखना होगा कि अब 2024 में इंगलंड को T20 विशकप की मेजबानी मिलती है या नहीं या फिर US और West Indies में ही जो विशकप है ये देखने को मिलेगा फिलहाल मीडिया रिपोर्ट्स में तो इसी तरह की खबरें आ रही है पुष्टी होने पर हम आपको अपडेट ज़रू देंगे वैल आपकी क्या राय है कि क्या इंगलंड को T20 विशकप 2024 की मेजबानी मिलती चाहिए आप अपनी राय हमारे साथ कॉमेंट सेक्षिन में साचा जरू कीजिएगा इस विडियो में फिलहाल इतना ही बाकी की अपडेट के लिए देखते रही है